Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगेन बिटकॉइन के बारे में, मार्केट से आने वाली कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में, इंडिया और पाकिस्तान से जुड़ी हुई कुछ अपडेट्स है उनको हम देखेंगे और टेरा luna से जुड़ी हुई जो लेटेस्ट अपडेट मुझे मिली है वो आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। तो सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे मैंने आज एक न्यूज़पेपर कटिंग शेयर करी थी टेलीग्राम पर, तो इसको देख लेना जाके। अगर टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है मस्ट ज्वाइन करना चाहिए, because market से आने वाली हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट, जो भी इमरजेंसी अपडेट मुझे मिलती है सबसे पहले मैं टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर कर देता हूं। और इनफ्लो का कल जो डेटा आया था लगभग सात से आठ हजार के आसपास का इनफ्लो का डेटा कल भी आया था और आज मॉर्निंग में भी लगभग छह बजे के तकरीबन आज थोड़ा बहुत हमें इनफ्लो का डेटा मिला है। तो इतना जल्दी ये जो अभी आपको पंप देखने को मिल रहा है इससे आपको एक्साइटेड नहीं हो जाना है, because यहां पर आपको याद हो दो दिन पहले ही हमने ये डिस्कस कर लिया था कि भैया इसका जब से ब्रेकडाउन हुआ है एक रिटेस्टिंग हमें चाहिए, एक कंफर्मेशन हमें चाहिए। तो रिटेस्टिंग के लिए ये अपनी बॉटम ट्रेंड लाइन के पास आ तो गया है, लेकिन यहां से अभी इसको रिजेक्शन मिलने के ज्यादा चांसेस होंगे। और कल यूएस का मार्केट भी थोड़ा नेगेटिव ओपन हुआ था, फंडिंग रेट अभी थोड़ी पॉजिटिव चल रही है जिससे कि थोड़े लॉन्ग के ऑर्डर्स हमें एग्जीक्यूट होते हुए दिख सकते हैं। लेकिन यहां पे भी हमें इसको एज अ ट्रैप के जैसे लेना है, because यहां पर आप देख सकते हो आज है फ्राइडे और फ्राइडे को 640 मिलियन बीटीसी की ऑप्शन एक्सपायरी होने वाली है, यानी कि जो ऑप्शन Trading करते हैं तो ऑप्शन एक्सपायरी की आज डेट है। तो जो बियर्स है उनका ये एम है कि बिटकॉइन को कैसे भी करके 29,000 के नीचे रखना है, क्योंकि 29,000 के आगे इसको नहीं ले जाना है। क्योंकि क्या होगा, जो पुट के ऑर्डर लगे हुए हैं, ठीक है, वो अभी ज्यादा है। यहां पर आप देख सकते हो पुट के ऑर्डर ज्यादा लगे हुए हैं। तो जो बियर्स है उनका ये एम है कि बिटकॉइन कैसे भी करके 29,000 के आसपास या फिर इससे नीचे रहे। इसके अलावा अब बात करें अगर मार्केट से आने वाली कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में, तो यहां पर आप देख सकते हो एक अपडेट मुझे देखने को मिली जो कि टेलीग्राम पर ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है, इसलिए बार बार कहता हूं कि टेलीग्राम को ज्वाइन कर लिया करो, ठीक है। यहां पर एक अपडेट आई थी कि Indian crypto exchange wazirx share 100% user info with LEA, यानी कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, ये दुनिया भर की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी हैं, इनके साथ जो wazirx है वो यूजर्स का डेटा शेयर कर रहा है और आगे भी करेगा, because उनको तो अपना धंधा चलाना है ना, उनको तो ऐसी एजेंसियों से पंगा नहीं लेना है। तो wazirx जो है अपना 100% जो यूजर इन्फो है वो LEA के साथ में शेयर कर रहा है। यहां पर हम देख सकते हैं Indian crypto exchanges wazirx receive over a thousand information request from a law enforcement agency worldwide between September 2021 and March 2022, and it also shut down over 17,000 account at 90% rise from the previous 6 month। यानी कि इन्होंने 17,000 अकाउंट्स को शट डाउन भी किया है क्योंकि वो इलीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व थे। इसके अलावा the fall in wazirx user base during the time could have been triggered by a rise in taxes and regulatory uncertainty, यानी कि जो wazirx का यूजर बेस है वो अभी हमें घटता हुआ देखने को मिल रहा है क्योंकि टैक्सेस अभी काफी बढ़ रहे हैं इंडिया में। इसके अलावा रेगुलेटरी अनसर्टेनिटी भी बनी हुई है, तो जिससे जो wazirx के यूजर है उसमें हमें गिरावट देखने को मिल रही है। बाकी ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि जो wazirx है वो अपना जो यूजर डेटा है वो लीगल एनफोर्समेंट एजेंसियों के साथ शेयर करा है। तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए अगर आप किसी भी इलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो। इसके अलावा नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पर हम देख सकते हैं Indian government's blockchain not crypto stance highlight lack of understanding. Basically Coin Telegraph पर एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है जिसमें यह बताया गया है कि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो ब्लॉकचेन और crypto को अलग-अलग मानती है और अभी भी उन्हें लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, यानी कि crypto की ज्यादा नॉलेज नहीं है। हालाँकि जो सरकार की कुछ, अ, सत्ता पक्ष के लोग हैं उनको crypto की अच्छी नॉलेज है, फिर भी वो crypto के अगेंस्ट जा रहे हैं। जबकि जो विपक्षी दल हैं, पूरी रिपोर्ट में यह सब कुछ चीजें बताई गई है कि जो विपक्षी दल हैं उनमें से भी काफी लोग crypto के गीक हैं या फिर crypto या ब्लॉकचेन के बारे में काफी अच्छी तरीके से जानते हैं और वो crypto को सपोर्ट भी कर रहे हैं। फिर भी जो सरकार है वो crypto को लेकर काफी सख्त नियम अभी लागू कर रही है, जिससे कि इंडिया में जो crypto की ग्रोथ है वो सही ढंग से नहीं हो पा रही है। सो इस रिपोर्ट में भी यही बताया गया है कि लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग की वजह से जो इंडियन गवर्नमेंट है वो ब्लॉकचेन और crypto को अलग-अलग मान रही है। इसके अलावा पाकिस्तान से भी एक अपडेट निकल के आई है कि Pakistan can generate 90 million dollar annually if it introduce a 15% tax on crypto transaction. अब हमारे जो व्यूअर पाकिस्तान से हैं उनके लिए ये काम की अपडेट है कि जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है वो सालाना 90 मिलियन डॉलर तक का रेवेन्यू या फिर जो टैक्स है वो जनरेट कर सकती है 15% टैक्स crypto ट्रांजैक्शन के ऊपर लगा के। अगर ये 15% टैक्स crypto ट्रांजैक्शन के ऊपर लगाएगी तो भैया वहाँ पर Trading तो ना के बराबर हो जाएगी या फिर मैक्सिमम लोग crypto होल्डर्स बन जाएँगे, Trading वहाँ पे कम से कम हो जाएगी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी पाकिस्तानी व्यूअर्स के लिए कि भैया वहाँ पर अभी पर ट्रांजैक्शन 15% टैक्स लगाने की बात चल रही है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये अपडेट टेलीग्राम पर ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है कि G seven financial officials call on financial stability board to step up crypto regulation report. आपके साथ मैंने ये जो रिपोर्ट थी वो टेलीग्राम पर ऑलरेडी शेयर कर दी थी कल कि luna कोलैप्स को देखते हुए, यूएसटी कोलैप्स को देखते हुए जो जी सेवन फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने जल्द से जल्द ग्लोबल crypto रेगुलेशन के बारे में बात कही है, यानी कि ग्लोबली हमें crypto रेगुलेशन आता हुआ देखने को मिल सकता है इस यूएसटी luna crash के बाद में। और अब बात करें अगर luna के बारे में तो यहां पर आप देख सकते हो कि luna की हालत दिन ब दिन पतली होती जा रही है और अभी भी जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं luna की प्राइस 2.40% डाउन चल रही है। इसके अलावा अब बात करें अगर luna से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में तो एक काफी बड़ी और लेटेस्ट अपडेट मार्केट से निकल के आ रही है। इनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट अभी जारी किया गया कि we have published an amendment to proposal 1623 incorporating the community's feedback since it publication two day ago, please see below for detail. तो यहां पर हम इस पर क्लिक करते हैं, यहां पर हम देख सकते हैं कि इन्होंने अभी जो अमेंडमेंट किया है, अभी जो इसमें थोड़ा बदलाव किया है प्लान 2 में, वो ये है। यहां पर आप देख सकते हो amendment hashtag one, some details of the token allocation have been modified in the proposal to अकोमोडेट कम्युनिटी फीडबैक, यानी कि कम्युनिटी से जो इनको अभी फीडबैक मिला है उसको देखते हुए इन्होंने कुछ चेंजेस करे हैं, कुछ मॉडिफाई किया है। और वो मॉडिफिकेशन ये है कि pre attack Luna holder distribution for all holders with snapshot balance of 10 K Luna और less 30% unlocked at genesis, 70% vested over 2 year. साथ ही इन्होंने 6 मंथ का क्लिप भी दिया हुआ है। साथ ही हम देख सकते हैं पोस्ट अटैक यूएसटी होल्डर्स के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इन्होंने 20% से अब 50% कर दिया है, सॉरी 15% कर दिया है। इसके अलावा पोस्ट अटैक यूएसटी होल्डर्स के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इन्होंने 20% से अब 15% कर दिया है। साथ ही आप देख सकते हो इंक्रीज इनिशियल फ्लोट जो है इन्होंने 15% से 30% कर दिया है। तो बेसिकली इन्होंने कुछ चेंजेस करे हैं अपने डिस्ट्रीब्यूशन में, साथ ही मोटिवेशन की बातें इसमें कुछ बताई गई है, समरी आप जाके देख सकते हो। मैं ज्यादा डिटेल से इसको नहीं पढ़ूंगा बिकॉज पूरा वीडियो काफी लंबा हो जाता है, तो मैं इसका जो लिंक है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूं, तो आपको अगर इस प्लान टू को पूरा अच्छे से समझना है, पूरा अच्छे से पढ़ना है, तो आप जाके इसको अच्छे से पढ़ सकते हो। तो ये एक अपडेट थी कि इन्होंने वापस से एक अमेंडमेंट प्लान लाया है। तो ये एक अपडेट थी कि इन्होंने हाल ही में अपना एक अमेंडमेंट प्लान भी लाया है। इसके अलावा बात करें अगर नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो यहां पर एक अपडेट आई है कि सीईओ ऑफ हुओबी ग्लोबल, यानी कि हुओबी ग्लोबल के जो सीईओ हैं उन्होंने कॉइन टेलीग्राफ को ये बात साझा करी है कि भैया ये जो टेरा का क्रैश हुआ है इससे क्या होगा, जो crypto के इन्वेस्टर होंगे उनका जो इंटरेस्ट है वो crypto में शॉर्ट टर्म के लिए काफी कम हो जाएगा, बिकॉज लोगों को अब डर होगा कि यार ये crypto करेंसी जो कि काफी स्ट्रॉन्ग थी, अगर ये ही 99% से भी ज्यादा क्रैश हो सकती है, 100% क्रैश हो सकती है, तो बाकी की और crypto कॉइन्स भी क्रैश हो सकते हैं। तो इससे उनका जो इंटरेस्ट है शॉर्ट टर्म के लिए crypto में कम होगा, but in the long term the demand will recover, यानी कि लॉन्ग टर्म में जो डिमांड है वो रिकवर होती हुई हमें दिखेगी, ऐसा मानना है हुओबी ग्लोबल के सीईओ का। इसके अलावा यहां पर आप वोटिंग की बात करें तो वोटिंग जो है वो अभी भी चल रही है और इसको लगभग 5 दिन है, यानी कि 5 दिन के बाद ये जो वोटिंग है वो एंड हो जाएगी। और अभी भी 79% लोगों का यस पर वोट है, यानी कि उनका मानना है कि ये जो टेरा का नया प्लान 2 है, अपडेटेड जो है, फाइनल जो है वो सही है और इसको एग्जीक्यूट करना चाहिए। अगर ऐसा हो जाता है तो 27 मई के आसपास अपनी टाइमलाइन के अकॉर्डिंग ये जो अपनी नई ब्लॉकचेन है वो लॉन्च कर सकते हैं। लेकिन इतनी जल्दी लॉन्च करना थोड़ा एक हमें भी आ, शौक दे रही है कि भैया इस तरीके से कैसे ये इतनी जल्दी आ, जो अपनी नई ब्लॉकचेन है उसको मार्केट में उतारेंगे। और कई अपडेट्स मैंने ये भी देखी जिसमें बताया गया है कि भैया ये जो पूरा टेरा का क्रैश है ये पूरा प्री प्लान था। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो आ रही है अवेलांच से जुड़ी हुई। आपको पता हो कि टेरा luna के जो रिजर्व फंड है उसमें अवेलांच भी है, अवेक्स भी है। तो अवेक्स का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उन्होंने अभी 9 घंटे पहले एक ट्वीट करा है, Luna foundation guard purchase 1.97 Million AVAX to be used for the Terra reserve pool. The allocation presented around 0.9% of the past week's AVAX volume. यानी कि जो luna फाउंडेशन गार्ड है उन्होंने 1.97 मिलियन अवेक्स परचेस करे थे अपने रिजर्व पूल के लिए, जो कि 0.9% था of the past week AVAX volume. तो उन्होंने फाइनल ट्वीट में अपने ये कहा है कि should any sale be contemplated for the LFG reserve, the Avalanche Foundation is ready to work with LFG on sensible trading strategy. तो बेसिकली अवलांच वालों को भी डर लग रहा है कि एलएफजी ने अगर अपने रिजर्व से 1.97 मिलियन अवेक्स सेल कर दिए तो अवेक्स की जो प्राइस है उसमें हमें भारी भरकम गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो इसलिए इन्होंने एलएफजी को कहा है कि भैया हमें एक दूसरे का साथ देना चाहिए, एक साथ काम करना चाहिए, हम भी रेडी हैं काम करने के लिए for the sensible trading strategy. तो जो एलएफजी है वो अवलांच फाउंडेशन के साथ में काम करते हुए सेंसिबल Trading के जरिए अपने जो रिजर्व से अवेक्स है उसको निकाल सकता है, because अगर ये अपने रिजर्व को यूज नहीं करेंगे तो ये अपने प्लान को सही ढंग से एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। तो अवेक्स के होल्डर्स के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है कि अगर एलएफजी ने अपने रिजर्व में से अवेक्स को सेल करा तो अवेक्स की प्राइस में भी हमें गिरावट देखने को मिल सकती है, लेकिन इतनी बड़ी गिरावट नहीं आएगी जितना luna के क्रैश में हमें देखने को मिला, लेकिन हाँ अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है अगर इन्होंने अपने रिजर्व से अवेक्स को सेल करा। तो आज के इस वीडियो में हमने ये सारी न्यूज अपडेट डिस्कस करी एंड I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करो। और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से नहीं मिलती है तो अनसब्सक्राइब करके वापस से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को वापस से प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको टाइम पर सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।